राधी राधी मित्रो स्वागत है आपका अपने ही चैनल मित्रो आज मैं बात करने वाली विवा पंचमी 2024 में अगर आपकी विवा में विलंब हो रहा है विवा में रुकावटे आ रही है तो विवा पंचमी के दिन आपको कर लेना है यह उपाय आपको मैं बहुत से उपाय बताऊंगे उसमें से आपको जो सही लगेगा वो उपाय कर ले देखिए रिस्तों की लाइन लग जाएगी तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और उपाय को जानते हैं उपाय तो मैं बताऊंगी पर जो पहले से विवाहित है तो विवाह पंचमी के दिन विवाहित चोड़े इस दिन पूजा करके अपने विवाहित चीवन को मधूर और प्रेम पूर्वक बनाने का आशिरवात प्रात कर सकते हैं इस साल जो विवाह पंचमी है 6 दिसंबर 2024 को है आईए मित्रो अब हम उपाय जानते हैं सबसे पहला उपाय विवाह पंचमी पर माता जानगी को सुहा की समागरी अरपित करके ब्राहमन इस्तरी को दान देना से साधी में आ रहे ही रुकावटे जो है दूर होगी वर्यावधु के लिए रिस्तों की लाइन लग जाएगी तो ये उपाय जरूर करें दूसरा उपाय मैं संतान सुप के प्राप्ति के लिए बता रही हूँ इस दिन आप श्री राम और माता सीता का पूजन करें और श्री राम रक्षा श्रोत का पार्ट करें मानिता है कि इससे ओजस्वी संतान की प्राप्ति होती है और आपकी सार मनोकामना पूर्ण होती है अगला उपाय रिष्टा पक्का करने के बाद भी तूट रहा है तो विवा पंचमी के दिन विधी विधान से राम सीता जी की विवा कराये संभव हो तो इस दिन वरत रखकर किसी गरीव या जरूरतमत करन्या के विवा में मदद करने का संकल्प ल विवा पंचमी के अफसर पर श्री हरी विष्णू और देवी लक्षमी को गाय के दूद में केसर मिलाकर अभिशेक करना फलदाई होता है मानिता है कि इसे विवा में आ रही बाधा दूर होती है तो ये उपाय बिलकुल करे राम बान उपाय है ये तो मित्रों कैसा लगा बाच का उपाय कमेंट्स में बताएं और उपाय जरूर करकर देखें फिर देखें रिजल्ट आपके सामने हैं आप मुझे खुद कमेंट्स करकर बताओगी कि हां वाकई में इससे हमारी जो बाधा है वो दूर हो गई चलिए इस वीडियो को यहीं आइंड करती हो जल्दी मिलूंगी नेक्स वीडियो के साथ माता रानी के क्रिपा आप सब पर बनी रहे हैं जै माता दी अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन प्रेस करकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें